आप देख रहे हैं jai bharath tv.
पिछले छः साल में पच्चीस रुपए क्विंटल गन्ने पे बढ़े हैं। अपनी तनख्वाह इन्होंने बढ़ानी थी, सेकंड में बढ़ा दी पैंतालीस हज़ार रुपये। किसान के छः साल में पच्चीस रुपये। एमएसपी गारंटी कानून जब तक ये नहीं लाएंगे तब तक किसान शांति से नहीं बैठेगा। यही हमारे देश का दुर्भाग्य है कि अन्नदाता, जिसे सरकार भी कहते हैं अन्नदाता, लेकिन अन्नदाता ने वो भिखारी बना के रख दिया सरकार ने। इस सरकार की तो ऐसी मिट्टी पलीत है कि ये तो सोचती नहीं किसानों के लिए। वादे करना इनकी परंपरा है। किसान निधि चाहिए नहीं, हमें भीख नहीं चाहिए, हमें तो अपना हक चाहिए। किसान निधि दो हज़ार रुपये तीन महीने बाद दे दे, क्या करेंगे? एक किसान के खेत में रखे होके का तम्बाकू पूरा नहीं होता उससे, हमें भीख थोड़ा चाहिए। इस बार की जो व्यवस्था रहेगी, या मरेंगे या मारेंगे, उस वहां तक, उस हद तक जाने के लिए किसान तैयार बैठा है।
सितंबर 2020 जब संसद के भीतर कृषि कानून पारित किए गए, उसे भारत के बहुसंख्यक किसानों ने काला दिन माना। एक आंदोलन चला, लंबे समय तक सड़कों पर किसान बैठे रहे, वो तीनों कृषि कानून वापस लिए गए। क्या किसानों को जो चाहिए था वो मिल गया? क्या वो एक बड़ी जीत थी? क्या उसके बाद कोई मुद्दे बचे हैं? बिल्कुल बचे हैं। किसान अपने मुद्दों को लेकर अभी भी उसी तरह सड़कों पर आंदोलन कर रहे हैं। हमारे साथ आज बेहद ख़ास मेहमान हैं भारतीय किसान यूनियन डब्ल्यूएफ के राष्ट्रीय अध्यक्ष लाल सिंह गुर्जर। उनसे बात करेंगे वो मुद्दे कौन से हैं, कहां पर हैं और आगे अब लड़ाई कैसी होने जा रही है, क्योंकि जो सुगबुगाहट मिल रही है 2024 लोकसभा चुनाव से पहले किसान एक बार फिर बड़े आंदोलन के साथ भारत की सड़कों पर नजर आ सकते हैं। लाल सिंह जी, क्या तैयारी है आपकी? क्या कृषि कानून वापस हो गए थे, आपको जीत नहीं मिली?
कृषि कानून वापस हुए वो एक अलग जीत थी, लेकिन जो सच्चाई की जीत है वो अभी बाकी है। जो इन लोगों ने हमें कहा था कि भाई छः महीने के अंदर एमएसपी गारंटी कानून समिति बनाने के बाद लागू कर दिया जाएगा, आज तीन साल होने के जा रहे, दो साल तो हो ही गए, आज तक कोई चर्चा सरकार पे नहीं है, किसी विषय पे कोई चर्चा नहीं है किसान के लिए। पिछले छः साल में पच्चीस रुपये क्विंटल गन्ने पे बढ़े हैं। ऐसी कौन सी आइटम है शहर के अंदर जो कम से कम बीस परसेंट पच्चीस परसेंट हर तीसरे महीने, चौथे महीने, छठे महीने ना बढ़ते हों। अपनी तनख्वाह इन्होंने बढ़ानी थी, सेकंड में बढ़ा दी पैंतालीस हज़ार रुपये। किसान के छः साल में पच्चीस रुपये, इनके पैंतालीस हज़ार रुपये। ये हमारे देश का दुर्भाग्य है। एमएसपी गारंटी कानून जब तक ये नहीं लाएंगे तब तक किसान शांति से नहीं बैठेगा। किसान अब फिर दोबारा उसी तरह पर आ गया कि आंदोलन करना ही करना है हर स्टेट में। दिल्ली की सरकार को दिल्ली में बैठ के पहले की तरह पे ही इस बार भी वैसा ही होगा जैसा हुआ था। जब तक एमएसपी की गारंटी कानून नहीं देंगे तब तक किसान घर नहीं बैठेगा।
टिकैत कई बार कह चुके हैं, अभी महापंचायत हुई उसमें भी वो बात कह रहे हैं। आपका जो संगठन है, आपका जो गुट है, क्या आप लोग एक होकर इस लड़ाई को लड़ने के लिए तैयार हैं?
सभी संगठन एक मंच पर आएंगे, एक मंच पे, चूंकि आवाज किसानों की है, वो संगठन की नहीं है, किसी संगठन का व्यक्तिगत मुद्दा नहीं है, वो सभी संगठनों का किसानों के लिए, किसानों के हित के लिए और इस देश हित के लिए वो जरूरी है कि हम सब लोग एक मंच पे, जैसे पहले आए थे इस बार भी वैसे ही एक मंच पर आएंगे और वो लड़ाई पूर्ण तरीके से संपूर्ण करके उठेंगे। इस बार, इस बार किसी के आश्वासन पर नहीं उठेंगे किसान। इस बार की जो व्यवस्था रहेगी, या मरेंगे या मारेंगे, उस वहां तक, उस हद तक जाने के लिए किसान तैयार बैठा है। पिछले अभी धान की फसल गई, बर्बाद हुई, सरकार ने कोई मुआवजा नहीं दिया किसी किसान को। अब गेहूं की फसल ओलावृष्टि से, तूफान से खराब होगी, अब तक सर्वे शुरू नहीं किया सरकार ने। ये किसान का ही तो दुर्भाग्य है, इससे ज़्यादा दुर्भाग्य क्या हो सकता है और किसान का।
ये जो बारिश अभी इस बीच हुई है उसकी आप बात कर रहे हैं, उत्तराखंड में क्या स्थिति है, क्या आकलन है? आप किसान हैं, बेहतर बता सकते हैं जमीन में कितना नुकसान किसानों का हुआ है?
जमीन के अंदर, उत्तराखंड के अंदर भी कम से कम सिक्सटी परसेंट नुकसान है। कुछ एरिया बचे हुए हैं जहां नुकसान नहीं हुआ, कुछ एरिया ऐसे जो पूरे ही के पूरे गायब हो गए, पूरी फसल लेट गई और अब फसल लेटी है तो उसमें दाना नहीं बन पाएगा। जिस फली में दाना पड़ा हुआ है वो भी इतना बारीक रह जाएगा कि वो फूल ही नहीं पाएगा, तो किसान के गेहूं की फसल बिल्कुल खत्म हो जाएगी। चौदह दिन का गन्ने का पेमेंट की बात करते हैं, आज तक कोई मतलब नहीं है। तीन तीन महीने की पेमेंट रुकी हुई है। सरकार के साथ आंदोलन करो, उनके साथ लड़ाई लड़ो, तब किसान अपने पैसे लेगा। यही हमारे देश का दुर्भाग्य है कि अन्नदाता, जिसे सरकार भी कहती है अन्नदाता, लेकिन अन्नदाता ने वो भिखारी बना के रख दिया सरकार ने।
क्या सर्वे के लिए अभी तक कोई पहुंचे किसानों के पास, खेतों में कोई सर्वे करवाया राज्य सरकार ने?
अभी तक कोई सर्वे शुरू नहीं हुआ, हमारे यहाँ कोई सर्वे शुरू नहीं हुआ पूरे उत्तराखंड में। बात कर रहे हैं सर्वे कराएंगे, सर्वे कराएंगे, जब तक फसल कट जाएगी, भूसा बन जाएगा, उसके बाद सर्वे क्या करेंगे। और सर्वे के बाद भी तीन सौ रुपये बीघे का मुआवजा, जिसमें बीज भी नहीं आता एक बीघे का, वो काहे का सर्वे क्या करेंगे उसका किसान लेके। उसकी फसल की वक़्त देखो कितनी फसल थी, कितनी बर्बाद हुई, कितने की थी। हम ये नहीं करें कि सेंट परसेंट दे दो, कम से कम अस्सी परसेंट तो दें भाई, मूल तो मिल जाए, ब्याज ना मिला कोई बात नहीं, किसान को उसका मूल धन तो मिल जाए, जो उसकी लागत आई है वो तो मिल जाए। अब तक ऐसी कोई व्यवस्था सरकार की तरफ से नहीं है।
लाल सिंह जी, मौजूदा जो उत्तराखंड में सरकार है बीजेपी की, वो अलग-अलग तरह के वादे कर रही है कि किसानों की उन्नति के लिए बहुत सारी योजनाएं चलाई गई हैं, वो चाहे जैविक खेती का मामला हो। आपको क्या लगता है कि कितना सोच पाई है किसानों के लिए सरकार?
किसानों के लिए जीरो परसेंट नहीं सोचती सरकार, और ये सरकार तो बिल्कुल नहीं सोचती। इस सरकार की तो ऐसी मिट्टी पलीत है कि ये तो सोचती नहीं किसानों के लिए। वादे करना इनकी परंपरा है। दो हज़ार बाईस तक मोदी जी कह रहे थे कि किसान की आय दुगनी हो जाएगी। मैं दावा करता हूं दो हज़ार चौदह में जो किसान की आय थी आज दो हज़ार तेईस में नहीं है।
कैसे दुगनी होगी आय? क्या फार्मूला इनके पास है? क्या किसान को सहयोग कर रहे हैं? कोई ब्याज में रिबीट दी, कोई बिजली में रिबीट दी, किस चीज़ में रिबीट दी जो किसान की आय बढ़ गई?
किसान निधि दे रहे हैं प्रधानमंत्री।
किसान निधि चाहिए नहीं, हमें भीख नहीं चाहिए, हमें तो अपना हक चाहिए। किसान निधि दो हज़ार रुपये तीन महीने बाद दे दे, क्या करेंगे? एक किसान के खेत में रखे होके का तम्बाकू पूरा नहीं होता उससे। हमें भीख थोड़ा चाहिए, हम भिखारी नहीं हैं, हमें अपनी फसल का उचित दाम चाहिए, एमएसपी गारंटी कानून चाहिए। लालाओं के हाथ में नहीं देना कोई भी काम। जो इनके तीन काले कानून थे वो लालाओं के किसानों को बेचने का प्रोग्राम इनका था, इसलिए इन्हें मजबूरी में वापस लेने पड़े। और एमएसपी गारंटी कानून इन्होंने देना पड़ेगा इस बार 2024 के चुनाव से पहले, अन्यथा किसान बाइकाट करेगा और धरने प्रदर्शन तो करने ही करने हैं।
कब बना रहे हैं आप ये रणनीति? कब से आप आ, सोच रहे हैं कि 24 से पहले आप आंदोलन शुरू करें?
ये इस महीने की 25 तारीख तक ही लगभग ज़्यादातर संगठन इकट्ठे होंगे और उसके बाद रणनीति तय करने के बाद सब आप लोगों को सूचित कर दिया जाएगा कि
चेहरा कौन होंगे? rakesh tikait?
चेहरे सब बराबर हैं, चेहरा व्यक्ति कोई नहीं है, किसी व्यक्ति का चेहरा नहीं होगा, सब किसान बराबर हैं। सब किसान जो है, चाहे वो लीडरशिप कर रहा है और चाहे वो खेत में मजदूरी कर रहा है, वो सब एक हैं, एक बराबर हैं, एक समानता है उनके अंदर। चेहरा किसी का नहीं होगा। ये चुनाव नहीं है अब मोदी जी का चेहरा सामने है, मुख्यमंत्री कौन बनेगा उसका नहीं पता। ये किसान हैं, सब एक जैसे हैं, इनके सभी जो साथ में लेके चलते हैं वो सब एक समान है, किसी पर्टिकुलर व्यक्ति का चेहरा नहीं होगा।
आंदोलन करेंगे।
बिल्कुल आंदोलन करेंगे और ये सरकार मजबूर कर रही है किसान को आंदोलन करने के लिए। किसान आंदोलन करेगा ये तब तक नहीं बाज आएगी सरकार।
बिल्कुल, तो ये थे लाल सिंह गुर्जर जिन्होंने साफ कर दिया है किसानों के जब मुद्दे होंगे तो उसमें कोई संगठन एक नहीं है, सब किसान हैं। और एक सीधा इशारा और खुलेआम उन्होंने इस बात को कहा है कि 2024 से पहले केंद्र सरकार को एमएसपी कानून लाना पड़ेगा और जब तक ये कानून सामने नहीं आएगा तब तक किसान छोड़ेंगे नहीं। सड़कों पर उसी तरह का एक आंदोलन दोबारा शुरू किया जाएगा, ये उन्होंने यहाँ से ऐलान किया है। कैमरामैन मयूर उपाध्याय के साथ हेमभट्ट, JAI BHARAth TV.